दोसो दुनिया का सबसे अमीर अपरादी, बेटी को थन से बचाने के लिए उसने जला दिये थे 13 करोड रुपए दोसो अभी तब के इतियास में अगर कोई सबसे चतुर और सबसे बड़ा अपरादी था तो वो था कोलंबिया का ड्रग लॉड पालबो एसकोबर कभी दुनिया का सबसे बड़ा अपरादी कहा जाने वाला पालबो एसकोबर कोकीन का अब तक का सबसे चालबाद सोदागर था उसे विश्व इतिहास में सबसे अमीर और सबसे कामयाब अपरादी माना जाता है साल 1990 में फोर्स पत्रिका ने एसकोबार को दुनिया का सात्वा सबसे अमीर व्यक्ति गोशित किया था जिसकी अनुमानित व्यक्तिकत समपत्ती 25 बिलियन अमेरिकी डॉलर थी पालबो कोलंबिया में ड्रक्स की तस्किरी किया करता था और इसी ने उसे सबसे अमीर अपरादी बना दिया था पालबो के बारे में एक किस्सा महशूर है कि बेटी को सर्दी लगी तो उन्होंने करोड रुपए जला कर उसकी सर्दी दूर की थी किसी जमाने में हर हपते 42 करोड डॉलर याने करीब करीब 2814 करोड रुपए की कमाई करने वाले पालबो ने बिना कुछ सोचे अपने परिवार के लिए नोटों को आग लगा दी थी उससे जुड़ी यह कहानी वाइरल हो गई थी एक बार पुलिस से बचने के लिए उनका परिवार थंडे पहाणी इलाके में लंवे समय तक छुपा हुआ था लेकिन एक रात पालबो की बेटी को थंड की वज़़से हाइपो थर्मिया हो गया यानि थंड की वज़से शरीर का तापमान तेजी से गिर गया बेटी को बचाने के लिए 20 लाक डॉलर यानि के 13 करोड रुपए की संपत्ती में आग लगा दी थी ताकि बेटी के शरीर का तापमान नॉर्मल हो सके उसे एक गर्मी मिल सके उसके पास असंख्य बंगले वह लगजरी गाडिया थी इतना ही नहीं 1986 में उसने कोलंबिया की राजनीती में प्रवेश करने का प्रयास किया यहां तक कि उसने देश के 10 बिलियन डॉलर के राश्ट्रिय कर्ज को चुका देने की पेशकर्ज भी रखी थी जिसके बाद उन्हें रॉबिन होड कहा जाने लगा एसकोबार को कोलंबिया सरकारों और संयुक्त राज्य अमेरिका के एक दुश्मन के रूख में देखा जाता था इसके बावजूद वह मेडिलिन में कई लोगों के लिए एक नायक था सारवजनिक संबंदों के मामले में वह स्वाभाविक व्यक्ति था और उसने कोलंबिया के गरीब लोगों के बीच सुनाम कायम करने के लिए काम किया था